नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम में। आज की इस वीडियो में हम भोजन से संबंधित एक ऐसी चीज के बारे में आपको बताएंगे जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, अगर आप भी किसी के यहाँ भोजन कर लेते हैं तो यह वीडियो ज़रूर देखें कि हमें किन लोगों के यहाँ भोजन नहीं करना चाहिए और किन लोगों के यहाँ ग्रहण करना चाहिए। दोस्तों, कहा जाता है कि हम जैसा भोजन करते हैं ठीक वैसे ही हमारे सोच और विचार बनते हैं। हमारे समाज में एक परंपरा काफ़ी पुराने समय से चली आ रही है कि लोग एक दूसरे के घर भोजन करने जाते हैं। कई बार दूसरे लोग हमें खाने की चीज़ें देते हैं। वैसे तो यह सामान्य सी बात है, लेकिन इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि किन लोगों के यहाँ हमें भोजन नहीं करना चाहिए और किन लोगों के यहाँ करना चाहिए। आपको बता दें कि गरुड़ पुराण के आचार कांड में बताया गया है कि हमें किन लोगों के यहाँ भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए। यदि हम लोगों के द्वारा दी गई खाने की चीज़ें खाते हैं या इनके घर भोजन करते हैं तो इससे हमारे पाप बढ़ जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन है वे लोग जिनके यहाँ हमें भोजन नहीं करना चाहिए। पहला, हमें किसी चोर या अपराधी व्यक्ति के घर का भोजन कभी नहीं करना चाहिए। इससे उसके पापों का असर हमारे जीवन पर पड़ने लगता है। दूसरा, हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि चरित्रहीन स्त्री के हाथ से बना हुआ कुछ भी या उसके घर पर भोजन ना करें। गरुड़ पुराण में लिखा है कि जो व्यक्ति ऐसी स्त्री के यहाँ भोजन करता है वो भी उसके पापों का फल प्राप्त करता है। तीसरे, वो लोग जो ब्याज लेते हैं। वैसे तो आज के समय में काफ़ी लोग ब्याज पर दूसरों को पैसा देते हैं, लेकिन जो लोग दूसरों की मजबूरी का फायदा उठाते हुए अनुचित रूप से अत्यधिक ब्याज प्राप्त करते हैं, गरुड़ पुराण के अनुसार उनके घर पर भी भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि किसी भी परिस्थिति में दूसरों की मजबूरी का अनुचित लाभ उठाना पाप माना गया है। चौथे, किन्नर। हमें किन्नरों के यहाँ भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि किन्नरों को दान देने का विशेष विधान है। ऐसा माना जाता है कि इन्हें दान देने पर हमें अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि इन्हें दान देना चाहिए, लेकिन इनके यहाँ भोजन नहीं करना चाहिए। और पांचवें, निर्दयी लोग। अगर कोई व्यक्ति निर्दयी है, दूसरों के प्रति मानवीय भाव नहीं रखता है, सभी को कष्ट देता रहता है, तो उसके घर का भोजन भी नहीं खाना चाहिए। ऐसे लोगों द्वारा वर्जित किए गए धन से बना खाना हमारा स्वास्थ्य भी वैसा ही बन सकता है। छठे, वो लोग जो चुगलखोर होते हैं। जिन लोगों की आदत दूसरों की चुगली करने की होती है, उनके यहाँ या उनके द्वारा दिए गए खाने को भी ग्रहण नहीं करना चाहिए। चुगली करना बुरी आदत है। चुगली करने वाले लोग दूसरों को परेशानियों में फंसा देते हैं और स्वयं आनंद उठाते हैं। इस काम को भी पाप की श्रेणी में रखा गया है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद। Subscribe करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।